अब सड़क पर लगने वाली छोटी दुकानों से भी बिहार के लोग ऑनलाइन सामान घर बैठे मंगवा पाएंगे। बिहार सरकार एक ऐसा ऐप लॉन्च करने जा रही है जिसके माध्यम से छोटे दुकानदार जो सड़क किनारे रेहड़ी पटरी लगाते हैं, फैंसी शब्दों में कहें तो जिनको Street Vendors कहा जाता है, इनके यहाँ से भी अब आप घर बैठे सामान मंगा पाएंगे, क्योंकि सरकार इसके लिए एक बड़ा कदम उठा रही है। पूरे देश भर में बिहार पहला और इकलौता ऐसा राज्य होगा जो अपने यहाँ पर इन रेहड़ी पटरी वालों के लिए भी इतना उनको एडवांस बना रहा है, अपने यहाँ के Street Vendors को भी इस तरह की ट्रेनिंग दे रहा है जिससे ये लोग अपने सामान को ऑनलाइन बेच पाए। अब होता क्या है कि कई बार लोगों को बड़े दुकानदारों से ज़्यादा किसी ठेले वाले, किसी सड़क किनारे दुकान लगाकर बेचने वालों के यहाँ का सामान बहुत पसंद होता है। खासकर जब बात स्वाद की आती है, खाने वाले सामानों की आती है, तो यहाँ पर तो ये चीज़ और बढ़ जाता है। और अपने आसपास कुछ ना कुछ ऐसे ठेले, ऐसे छोटी दुकान वालों के यहाँ से मिलने वाला कोई व्यंजन, कोई मिठाई, कोई डिश लोगों को ज़रूर पसंद होती है, जो आसपास के बड़ी दुकानों में नहीं मिलती है। और इसको खरीदने के लिए लोगों को मजबूरी में दुकान जाना पड़ता है, क्योंकि इन छोटी दुकान वा-, दुकान वालों के पास ऑनलाइन सामान बेचने का कोई ऑप्शन मौजूद नहीं होता है। ये लोग इतने सक्षम नहीं होते हैं कि अपने सामान को ऑनलाइन बेच सके। तो इन सारी समस्याओं का समाधान बिहार सरकार करने वाली है। बिहार सरकार ग्राहकों से लेकर इन छोटे दुकानदारों की समस्याओं का हल अब निकाल रही है। इसके लिए सरकार एक ऐसा ऐप लॉन्च करेगी, इससे इन सभी रेहड़ी पटरी वाले, इन Street Vendors को जोड़ा जाएगा। और अब कैसे इन छोटी दुकान वालों का ऑनलाइन अपना वो सामान बेच पाएंगे, सरकार ने इसके लिए क्या कुछ प्लान किया है, विस्तार से इसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। और उससे पहले नमस्कार, Janta Junction देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। बिहार सरकार अभी जितने भी रोड किनारे छोटी-छोटी दुकान लगाने वाले, ठेले वाले, रेहड़ी वाले दुकानदार हैं, उनको लेकर एक विशेष पहल करने वाली है। बिहार सरकार इन सभी के व्यवसाय को अब ऑनलाइन लेकर आने वाली है, जिससे इनको फायदा हो सके, इनका व्यापार और ज़्यादा बढ़ सके। सरकार ने एक पायलट प्रोजेक्ट सोचा है जिस पर सरकार काम कर रही है। इसके तहत इन दु-, इन दुकानदारों को ऑनलाइन रजिस्टर किया जाएगा। सरकार इनको अपने सरकारी ऐप के सहारे जोड़ेगी। इस ऐप का नाम Swabhiman App होगा। इस ऐप के तहत बिहार के एक लाख अट्ठारह हजार ऐसे निबंधित फुटपाथ दुकानदारों को जोड़ा जाएगा। मतलब वैसे दुकानदार जिनका रजिस्ट्रेशन है, उन लोगों को इस ऐप के माध्यम से जोड़ा जाएगा। और इस ऐप के माध्यम से ये जो छोटे दुकानदार हैं, जो सड़क किनारे दुकान लगाते हैं, इनको सरकार ऑनलाइन लेकर आ जाएगी। इनको अपना सामान बेचने का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मिल जाएगा और सरकार ये सारा चीज़ एकदम मुफ्त करने वाली है। अब यह एक, एक चीज़ है जो इस काम में मुश्किल पैदा कर सकती है, वो इन दुकानदारों का तकनीकी रूप से सक्षम ना होना। ये छोटे दुकानदार ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते हैं, टेक्निकल रूप से एजुकेटेड नहीं होते हैं। तो इस समस्या का समाधान भी सरकार करने वाली है, इसकी तैयारी भी सरकार ने कर ली है। जिन Street Vendors को सरकार Swabhiman App से जोड़ने वाली है, उनको पहले सरकार ट्रेनिंग देगी। सरकार उनको अपने तरफ से हर चीज़ सिखाएगी कि कैसे उनको अपना सामान ऑनलाइन बेचना है, कैसे पेमेंट प्राप्त करना है। इस ट्रेनिंग में ये सिखाया जाएगा कि कैसे दुकानदार इस ऐप पर अपने सामान का, अपने प्रोडक्ट के बारे में जानकारी अपलोड कर सके, इसको देखकर इसके जरिए आम लोग वो सामान को खरीद सके। और ऐसा पहल करने वाला बिहार पहला और इकलौता ऐसा राज्य होगा जो अपने यहाँ के छोटे दुकान वालों को, जो इतने सक्षम नहीं होते कि अपना बड़ा दुकान लगा सके, अपने लिए बढ़िया स्टॉल या किसी अच्छी मार्केट में दुकान खोल सके, उनके लिए बिहार सरकार इतना सोच रही है। इनके दुकान को, इनके बिजनेस को सरकार ऑनलाइन लेकर आ रही है। इसके लिए सरकार प्रशिक्षण देना शुरू भी करने वाली है। फिलहाल एक पायलट परियोजना के तहत पाँच जिलों में ये ट्रेनिंग शुरू होगी। इसके लिए पटना, वैशाली, नालंदा, सारण और दरभंगा पाँच जिलों को चुना गया है और इन जिलों के पंद्रह हजार ऐसे फुटपाथ पर दुकान लगाने वाले दुकानदारों का प्रशिक्षण होगा, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। और इसके बाद अगले तीन महीने के अंदर राज्य के सभी एक लाख अठारह हजार रजिस्टर्ड वेंडर्स को प्रशिक्षण के लिए इस ऐप में जोड़ दिया जाएगा। इस ट्रेनिंग को पटना के गांधी संग्रहालय में करवाया जाएगा, जिसको बिहार का श्रम संसाधन विभाग आयोजित करवा रहा है। श्रम संसाधन विभाग का कहना है कि इस इनिशिएटिव का मतलब, इस इनिशिएटिव का लक्ष्य बिहार के युवाओं को कौशल विकास मिशन के अनुसार ट्रेंड बनाना है, जिससे वो रोजगार उनको मिल सके या जिस रोजगार को वो लोग करते आ रहे हैं इसको वो और बड़े लेवल पर लेकर जा सके, बड़े स्तर पर फैला सके, अधिक से अधिक ग्राहकों तक पहुंच सके। और बिजनेस ऑनलाइन हो जाने के कारण इन दुकानदारों का सीमित ग्राहकों की जो बाधा होती है वह खत्म हो जाएगी। अब ये दुकानदार अपने आसपास के ग्राहकों से अलग दूर दराज के लोगों तक भी पहुंच पाएंगे। साथ ही इस इनके प्रोजेक्ट प्रोडक्ट का जो अच्छा खासा मार्केटिंग हो पाएगा, लोग इसको जानेंगे। बाकी देखना है सरकार जिस लक्ष्य के साथ इस पहल पर काम कर रही है वो कितना सफल हो पाता है, कितने रेहड़ी पटरी वाले फुटपाथ पर दुकान लगाने वाले लोगों का इस योजना से फायदा हो पाता है, उनका कल्याण हो पाता है। बाकी आप लोगों को क्या लगता है, सरकार की यह मुहिम इन छोटे दुकानदारों के लिए फायदेमंद साबित हो पाएगी या नहीं? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।